नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त Harender Yadav और आप देख रहे हैं मेरा channel math with Harender Yadav. दोस्तों, जैसा कि आप सब जानते हैं, हम element of mathematics class tenth कर रहे हैं और इसी सीरीज के अंदर हमने एक्सरसाइज 13.2 के क्वेश्चन नंबर 21 तक फिनिश कर लिया है। तो चलिए दोस्तों, इस सीरीज को आगे बढ़ाते हैं और आज की इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। एक्सरसाइज 13.2 का क्वेश्चन नंबर 22 देखिए दोस्तों, क्या दे रखा है? ए स्फेरिकल सेल, कह रहे एक स्फेरिकल सेल है ऑफ लेड, लेड से बनी हुई है, हुज डायमीटर, जिसका डायमीटर जो है इज 18 सेंटीमीटर, वो 18 सेंटीमीटर का है, इज मेल्टेड, उसको पिघला दिया गया, एंड रिकास्टेड इनटू ए, और उसको रिकास्ट कर दिया गया किसके अंदर, into a right circular cylinder, उसको सिलेंडर के अंदर रिकास्ट कर दिया गया, हुज हाइट, जिसकी हाइट जो है वो 8 सेंटीमीटर है, एंड डायमीटर इज 12 सेंटीमीटर, और उसका डायमीटर दे रखा है 12 सेंटीमीटर के इक्वल। अब कह रहे हैं determine the internal diameter of the cell, तो डायमीटर बताना हमें कौन सा, इंटरनल डायमीटर बताना है इस सेल का, स्फेरिकल सेल का। तो यहां से देखिए जो गिवन था डायमीटर हमें वो क्या था, वो एक्सटर्नल डायमीटर गिवन था किसका, स्फेरिकल शेल का। तो यहां से देखिए कैसे इसको हम सोल्व करेंगे, आइए देख लेते हैं। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, एक स्फेरिकल सेल बना लेते हैं। ये एक स्फेरिकल सेल हो गई, ये स्फेरिकल सेल है जिसका इंटरनल और एक्सटर्नल डायमीटर, देखिए हमें गिवन है कौन सा, एक्सटर्नल डायमीटर। तो यहां से लेकर के यहां तक का ये डिस्टेंस जो है हमें गिवन है कितना, 18 सेंटीमीटर के इक्वल। यह है एक्सटर्नल डायमीटर। और हमें क्या फाइंड आउट करना है, हमें फाइंड आउट करना है इंटरनल डायमीटर। तो यहां से लेकर के यहां तक का डिस्टेंस हमें क्या करना है, फाइंड आउट करना है। यह है इंटरनल डायमीटर। तो यहां से देखिए इसको क्या कर दिया गया, इसको मेल्ट कर दिया गया और किसके अंदर रिकास्ट कर दिया गया, एक सॉलिड, किसके अंदर, सॉलिड सिलेंडर के अंदर रिकास्ट कर दिया गया, जिसकी जो डायमीटर है वो हमें गिवन है कितनी, जो डायमीटर है सिलेंडर का वो दे रखा है कितना, वो दे रखा है 12 सेंटीमीटर के इक्वल। तो यहां से लेकर के यहां तक का डिस्टेंस गिवन है कितना, 12 सेंटीमीटर ये दे रखा है। और यहां से लेकर के यहां तक ये क्या है, इसकी हाइट, ये भी हमें गिवन है, क्या दे रखी है, वो दे रखी है 8 सेंटीमीटर के इक्वल, ये दे रखी है। तो हमें क्या करना है, हमें केवल इंटरनल डायमीटर किसका, स्फेरिकल सेल का, वो हमें फाइंड आउट करना है। देखिए हमने इसी को पिघला करके बनाया क्या, सिलेंडर। जब इसको पिघला करके बनाया है तो दोनों की वॉल्यूम क्या बनेगी, इक्वल बनेगी। तो बस दोनों की वॉल्यूम को हम कंपेयर कर लेंगे और यहां से हम फाइंड आउट कर लेंगे इंटरनल डायमीटर। तो सबसे पहले देखिए हमें गिवन क्या दे रखा है, एक्सटर्नल डायमीटर। तो external, external diameter, diameter of spherical cell, spherical, spherical cell कितना दे रखा है, वो दे रखा है यहाँ पे 18 सेंटीमीटर के इक्वल। तो यहाँ से हम एक्सटर्नल रेडियस भी निकाल सकते हैं। एक्सटर्नल रेडियस कितनी हो जाएगी ऑफ स्फेरिकल सेल, वो हो जाएगी 9 सेंटीमीटर के इक्वल। उसके बाद हमें इंटरनल तो निकालनी है, तो सबसे पहले हम लेट कर लेंगे, let the internal, internal, internal radius, internal radius of the spherical cell is equal to कर लेंगे हम उसको स्मॉल are के इक्वल, स्मॉल आर सेंटीमीटर के इक्वल हम उसको लेट कर लेते हैं। उसके बाद हमें देखिए सिलेंडर की हाइट भी गिवन है, height of the cylinder, height, height of the cylinder, of the cylinder कितनी दे रखी है, वो दे रखी है 8 सेंटीमीटर के इक्वल, 8 सेंटीमीटर, 8 सेंटीमीटर। और यहाँ पे डायमीटर दे रखा है किसका, सिलेंडर का, तो रेडियस निकाल सकते हैं। तो diameter, diameter of the cylinder, of the cylinder कितना दे रखा है, वो दे रखा है यहाँ पे 12 सेंटीमीटर के इक्वल। तो यहाँ से रेडियस क्या बन जाएगी, तो रेडियस इसकी बन जाएगी radius of the cylinder is equal to 6 centimetre. 2 से डिवाइड करते रेडियस निकल जाएगी, तो 6 सेंटीमीटर हो गई। अब यहाँ से देखिए वॉल्यूम को हम कंपेयर कर देंगे, क्या आएगा, volume of spherical cell, spherical cell, जो स्फेरिकल सेल की वॉल्यूम होगी वो इक्वल होगी किसके, volume of cylinder, volume of cylinder, cylinder की वॉल्यूम के इक्वल ये होगी। तो यहाँ से देखिए स्फेरिकल सेल का, अ, वॉल्यूम का फॉर्मूला क्या बनेगा, तो वो बनेगा four upon three pi R cube. तो आर क्या है यहाँ पे, एक्सटर्नल भी है और इंटरनल भी है। तो एक्सटर्नल को हम कैपिटल आर से डिनोट करते हैं और इंटरनल को स्मॉल are से। तो इसका क्यूब माइनस स्मॉल are का क्यूब, ये बन गया फॉर्मूला किसका, स्फेरिकल सेल की वॉल्यूम का। तो यहाँ से देखिए इक्वल टू में वॉल्यूम ऑफ सिलेंडर क्या फॉर्मूला होता है, पाई आर स्क्वायर एच के इक्वल, ये होता है ना। अब देखिए पाई इधर भी है और पाई इधर भी, यदि इनको एक तरफ ले जाते हैं दोनों डिवाइड में आ जाएँगे ना, तो दोनों कैंसिल आउट हो जाएँगे, ये हो गए। अब यहाँ से हम वैल्यू पुट करते हैं, तो देखिए फोर अपॉन थ्री को तो फोर अपॉन थ्री रखेंगे, रख दिया। उसके बाद में एक्सटर्नल रेडियस हमें दे रखी है, हाँ एक्सटर्नल रेडियस दे रखी है 9 सेंटीमीटर के इक्वल, तो बस पुट कर देंगे 9 की पावर 3, उसमें से माइनस कर देंगे आर क्यूब, क्योंकि हमें इंटरनल रेडियस तो पता ही नहीं, वो तो आर के इक्वल मान रखी हमने, तो आर क्यूब आ जाएगा इज इक्वल टू देखिए आर स्क्वेयर इंटू में एच, ये क्या है, ये है सिलेंडर की रेडियस। तो सिलेंडर की रेडियस कितनी है, सिक्स के इक्वल, तो सिक्स का स्क्वायर यानी सिक्स इंटू सिक्स हो गया, इंटू में एच, हाइट कितनी है इसकी, हाइट है एट सेंटीमीटर, तो मल्टीप्लाई बाई एच हो गया बस। अब क्या करेंगे, इसको हम सोल्व कर सकते हैं। देखिए फोर जो है, यदि हम इसको लेके आए तो डिवाइड में आ सकता है, यहाँ पे, यहाँ पे डिवाइड में आएगा ना इधर, तो यहाँ से फोर वन जा फोर और फोर टू जा एट, इसको कैंसिल कर देगा। अब देखिए हम आगे सोल्व करते हैं इसको, तो क्या आएगा, यहां से ये आएगा, ये तो वन अपॉन थ्री तो ये है, और सेवन की पावर थ्री कितना होता है, सेवन ट्वेंटी नाइन के इक्वल, सेवन ट्वेंटी नाइन ये हो गया, माइनस आर क्यूब हो गया, और डिवाइड बाई कितना हो गया, डिवाइड बाई हो गया थ्री, ये आ गया ना, डिवाइड बाई थ्री तो है, ये है। इज इक्वल टू में क्या है, यहां से six into six into two ये है, सिक्स इंटू में सिक्स कितना हो गया, थर्टी सिक्स, और थर्टी सिक्स को जब टू से करेंगे तो कितना हो गया, seventy two, thirty six to जा सेवेंटी टू, और सेवेंटी टू इधर है और ये थ्री उधर है। अब क्या करेंगे, अब ये थ्री को इधर लेके आएंगे, मल्टीप्लाई में चला जाएगा, तो ये आएगा सेवन ट्वेंटी नाइन माइनस में R cube is equal to आ जाएगा सेवेंटी टू को थ्री से मल्टीप्लाई, कितना आएगा, तो आएगा थ्री टू जा सिक्स, और यहां से आएगा सेवन थ्री जा twenty one, two hundred sixteen के इक्वल। अब इस आर क्यूब को ले आएंगे इधर और इस टू हंड्रेड सिक्सटीन को ले जाएंगे उधर। देखिए ये इधर आकर के प्लस का आर क्यूब बन जाएगा, तो ये बन जाएगा प्लस का आर क्यूब, और उधर कितना आ जाएगा seven twenty nine minus two hundred sixteen, ये उधर जाके माइनस का होगा ना, तो माइनस का टू हंड्रेड सिक्सटीन। तो यहां से देखिए जो आर क्यूब की वैल्यू आएगी वो कितनी आएगी, आर क्यूब की वैल्यू जो आएगी वो आएगी इन दोनों का डिफरेंस कितना आएगा, नाइन माइनस सिक्स कितना हो गया, थ्री के इक्वल, उसके बाद टू माइनस वन, वन के equal, seven minus two five के इक्वल, ये आ गया, यानी कि फाइव हंड्रेड थर्टीन ये आ गया, आ गया इतना। अब यहां से देखिए हम क्या करेंगे, ये तो आर क्यूब है, हमें क्या करना है, हमें तो क्या करना है, क्यूब रूट करना है बोथ साइड। अब 513 तो किसी का क्यूब रूट होता नहीं है, तो हम क्या करेंगे, इसके फैक्टर बना लेते हैं पहले। तो इसके फैक्टर जब बनाएंगे तो किसके इक्वल आएंगे, आर क्यूब जो है वो इक्वल आएगा, इसके जो फैक्टर बनेंगे दोस्तों वो बनेंगे थ्री इंटू में थ्री इंटू में थ्री और इंटू में नाइनटीन, ये बनेंगे। तो देखिए यहां से हम क्या करते हैं, जब भी क्यूब रूट करते हैं तो थ्री वैल्यूज एक जैसी होनी चाहिए। देखिए three multiply by three multiply by three है ना, अब यहाँ पे क्यूब रूट कर रहे हैं ना, तो तीन का पेयर बनाते हैं, तीन का एक ही लेते हैं हम, तीन को मिला करके यदि तीन एक जैसी नंबर हैं तो उनको हम एक करके चलते हैं। तो यहां से देखिए ये तो थ्री बन जाएगा, लेकिन नाइनटीन का क्यूब रूट करेंगे तो वो तो किसी का क्यूब रूट किसी का क्यूब नहीं है। तो यहां से क्या करेंगे, इसकी पावर कर देंगे वन अपॉन थ्री के इक्वल। तो यहां से देखिए ये बन जाएगा कितना, आर क्यूब तो हो गया इतना। अब क्या करेंगे, यहां से हम क्यूब रूट बोथ साइड करेंगे ना, तो आर बन जाएगा ये, आर इज इक्वल टू कितना बनेगा, आर इज इक्वल टू बनेगा R is equal to बन जाएगा यहाँ से थ्री, तो ये आ गया थ्री और इंटू में नाइनटीन की पावर वन अपॉन थ्री। ये क्यूब रूट होता है ना जब लगाते हैं वन अपॉन थ्री, यदि यहाँ पर स्क्वायर रूट करते तो वन अपॉन टू लगाते हैं, तो ये आ गया वन अपॉन थ्री के इक्वल, ये आ गया। तो यहाँ से ये आ गई आर इंटरनल, इंटरनल रेडियस आ चुकी है किसकी, स्फेरिकल शेल की। लेकिन हमें क्या करना है, हमें तो डायमीटर निकालना है, डायमीटर ऑफ स्फेरिकल शेल निकालनी है ना हमें तो। तो हम क्या करेंगे, यहाँ से देखिए diameter, diameter, diameter of spherical shell, spherical shell, shell का क्या बनेगा, स्फेरिकल शेल का डायमीटर क्या बनेगा, ट्वाइस ऑफ क्या होता है रेडियस, ट्वाइस ऑफ रेडियस होता है ना, टू इंटू आर के इक्वल होता है, तो टू मल्टीप्लाई बाई थ्री और नाइनटीन की पावर वन अपॉन थ्री, तो ये कितना बन गया, थ्री टू जा सिक्स, तो ये बन गया सिक्स इंटू नाइनटीन की पावर वन अपॉन थ्री के इक्वल। ये क्या आ गया, ये आ गया डायमीटर ऑफ स्फेरिकल शेल और ये हमारा आंसर हो गया। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री पर। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री देखिए दोस्तों, a solid iron rectangular block, कह रहा है कि एक सॉलिड आयरन का रेक्टेंगुलर ब्लॉक है जिसकी डायमेंशन हमें गिवन है 4.4 metre, 2.6 metre and 1 metre, is casted into a hollow cylindrical pipe. कह रहा है कि उसको होलो सिलेंड्रिकल पाइप के अंदर कास्ट कर दिया गया यानी बना दिया गया, ऑफ इंटरनल रेडियस, जिसकी इंटरनल जो रेडियस है वो दे रखी है 30 सेंटीमीटर के इक्वल, एंड थिकनेस, और उसकी जो थिकनेस है वो 5 सेंटीमीटर के इक्वल दे रखी है। अब कह रहा है find the length of pipe, तो पाइप की लेंथ हमें फाइंड आउट करनी है। तो देखिए कैसे करेंगे। सबसे पहले तो हमें गिवन क्या है, रेक्टेंगुलर ब्लॉक दे रखा है आयरन का। तो देखिए ये एक रेक्टेंगुलर ब्लॉक हो गया, ये एक रेक्टेंगुलर ब्लॉक बन गया है जो कि आयरन का है, वो इस शेप का है। तो देखिए ये क्या बन गया, ये क्यूबॉइड बन चुका है। अब इस क्यूबॉइड की हमें डायमेंशंस गिवन है, लेंथ, ब्रेड्थ और हाइट गिवन है। तो मान लेते हैं ये लेंथ हो गई इसकी, तो वो दे रखी है 4.4 मीटर के इक्वल। फिर उसके बाद हमें दे रखी है इसकी ब्रेड्थ, और ब्रेड्थ कितनी दे रखी है, वो दे रखी है कितनी, वो दे रखी है 2.6 मीटर के इक्वल। और हाइट हमें दे रखी है, हाइट कितनी दे रखी है, हाइट गिवन है कितनी, 1 मीटर के इक्वल, तो ये 1 मीटर हो गई। अब क्या कह रहा है, कह रहा है कि इसको, अ, मेल्ट कर दिया गया और रिकास्ट कर दिया गया, किसके अंदर, इसको बना दिया गया hollow pipe, hollow cylindrical pipe बना दिया गया। तो देखिए कुछ इस तरह से है, तो ये इस तरह से है। तो देखिए यहाँ से ये, ये इतनी थिकनेस तो रहेगी उसकी, इतनी तो रहेगी, ये थिकनेस दे रखी है। तो अब यहाँ से देखिए सिलेंड्रिकल जो पाइप बन चुका है ये सिलेंड्रिकल पाइप बन गया। तो अब इसके अंदर हमें गिवन क्या है, एक तो हमें दे रखी है इसकी इंटरनल रेडियस, तो इंटरनल रेडियस यहाँ से लेकर के यहाँ तक की इसकी इंटरनल रेडियस होगी, जो कि कितनी दे रखी है, वो दे रखी है 30 सेंटीमीटर के इक्वल, ये दे रखी है। उसके बाद हमें गिवन है क्या, इसकी थिकनेस, तो थिकनेस क्या होगी, ये यहाँ से लेकर के यहाँ तक का डिस्टेंस, ये, ये बीच का गैप जो है वो 5 सेंटीमीटर के इक्वल दे रखा है, ये गिवन है हमें। तो अब क्या करें, find the length of the pipe, तो पाइप की लेंथ हमें फाइंड आउट करनी है। यहाँ से लेकर के यहाँ तक का जो डिस्टेंस है वो कहलाएगी लेंथ ऑफ द पाइप, वो हमें फाइंड आउट करनी है। तो इसको हम एच से डिनोट कर लेते हैं, एच सेंटीमीटर के इक्वल हम मान लेते हैं इसको। तो अब यहाँ से देखिए, सबसे पहले हमें गिवन क्या है, गिवन में हमें लेंथ, ब्रेड्थ और हाइट दे रखी है, किसकी, सॉलिड रेक्टेंगुलर ब्लॉक की। तो length, length, breadth and height, height of solid, solid rectangular block क्या दे रखी है, इज कितनी दे रखी है भाई, एक तो दे रखी है 44, 4.4 मीटर, दूसरी दे रखी है 2.6 मीटर और तीसरी दे रखी है 1 मीटर के इक्वल, 1 मीटर ये दे रखी है। और इसके बाद में हमें गिवन है क्या, रेडियस ऑफ इसकी internal radius of hollow cylinder, hollow cylindrical pipe. तो internal radius, internal radius of hollow cylindrical pipe, cylindrical pipe कितनी दे रखी है भाई, वो दे रखी है 30 सेंटीमीटर के इक्वल। तो एक्सटर्नल रेडियस क्या बनेगी, external, external radius of hollow cylindrical pipe, pipe क्या दे रखी है भाई, देखिए ये तो 30 सेंटीमीटर हो गई इंटरनल रेडियस, और इंटरनल रेडियस के अंदर यदि थिकनेस को ऐड कर दे तो कितना बन जाएगा, वो एक्सटर्नल रेडियस बन जाएगी। तो 30 प्लस में 5 कितनी हो गई, 35 सेंटीमीटर के इक्वल हो गई external radius of hollow cylindrical pipe, ये बन गई। तो अब यहाँ से देखिए हम क्या करेंगे, जब इसी को रिकास्ट करके बनाया गया है क्या, सिलेंड्रिकल पाइप, तो दोनों की वॉल्यूम क्या रहेगी, इक्वल रहेगी, बस वही कंपेयर कर देंगे। तो देखिए यहाँ से क्या बनेगा, volume of, volume of cuboid, या फिर बोल सकते हैं rectangular, uh, solid rectangular block, volume of solid rectangular block is equal to, ये किसके इक्वल होगा, ये होगा volume of cylindrical, hollow cylindrical pipe, hollow cylindrical pipe. तो क्या फॉर्मूला बनेगा, देखिए इसका फॉर्मूला बनेगा लेंथ इनटू में ब्रेड्थ और इनटू में हाइट। तो ये क्यूबॉइड के शेप का है ना, जब क्यूबॉइड का शेप का है तो क्यूबॉइड की वॉल्यूम क्या होती है, length into breadth into height के इक्वल, इज इक्वल टू में volume of hollow cylindrical pipe क्या होगी, वो होगी पाई आर स्क्वायर। तो यहाँ पे आर स्क्वायर करेंगे तो दो रेडियस है ना यहाँ पे, एक्सटर्नल और इंटरनल। तो क्या करेंगे, एक्सटर्नल को तो कैपिटल आर मान लेते हैं तो आर स्क्वायर माइनस इंटरनल को स्मॉल आर मान लेते हैं उसका स्क्वायर इंटू में एच, हाइट को एच, ये आ गया। तो अब यहां से देखिए लेंथ कितनी 4.4, ब्रेड्थ कितनी ब्रेड्थ 2.6 और हाइट कितनी 1। अब यहां से देखिए पॉइंट को रिमूव कर लेते हैं, नीचे डिवाइड में 10, इसके भी डिवाइड में 10 आ जाएगा, पॉइंट रिमूव कर दिया हमने। इज इक्वल टू देखिए यहां से क्या है पाई, तो पाई कितना आएगा 22 अपॉन सेवन आएगा, इनटू में इंटरनल और एक्सटर्नल दोनों रेडियस हमें गिवन है। एक्सटर्नल रेडियस कितनी 35, तो 35 का स्क्वायर माइनस ये कौन सी है इंटरनल रेडियस कितनी है 30, तो 30 का स्क्वायर ये आ गया, और इनटू में एच, एच तो हमें फाइंड आउट करना है, गिवन नहीं है। तो अब यहां से देखिए कैसे इसको हम सोल्व करेंगे। यहां से ये देखिए 22 है ना, ये 22 जब डिवाइड में जाएगा तो 22 वन जा 22 और 2 जा कितना हो जाएगा 44 हो जाएगा, ये कैंसिल हो गया 2 पर हो गया। अब इसके बाद देखिए इसको हम सोल्व कर लेते हैं, तो ये कितना आएगा, ये आएगा 26 इधर रह गया और इंटू में 2 आ गया और डिवाइड बाय कितना है 10 इंटू 10 ये है। और इधर देखिए कितना है, इधर है 35 का जब स्क्वायर करेंगे तो कितना आएगा 1225 के इक्वल, माइनस में 30 का स्क्वायर कितना आएगा वो आएगा 900 के इक्वल, ये आ गया। और इंटू में कितना है एच, इंटू में एच है और डिवाइड बाई कितना है, डिवाइड बाई है 7, ये है। तो अब यहां से हमें निकालनी है एच की वैल्यू, तो this implies that H is equal to, H को कैपिटल एच ले लेते हैं यहां से, कैपिटल एच, तो इसको भी कैपिटल एच मान लेते हैं, ये एच कर लेते हैं कैपिटल का, सॉरी फिर अलग हो जाएगा ना, स्मॉल एच ही रखते हैं इसको, small H, small H is equal to कितना आएगा, small H is equal to आएगा, स्मॉल एच जो आएगा वो आएगा यहां से कितना, ये 7 इनके मल्टीप्लाई में चला जाएगा तो 26 इंटू में 2 इंटू में 7 और डिवाइड बाई कितना है 10 इंटू 10 और यहाँ से ये आ जाएगा, इन दोनों का डिफरेंस कितना आएगा, ये आएगा 325 के इक्वल। तो ये डिवाइड में आएगा कितना, 325, ये आ गया डिवाइड में आ गया। और यहाँ से इसको हम सोल्व कर लेते हैं। देखिए कैसे करेंगे। सबसे पहले तो ये 325 है, ये 7 पे डिवाइड हो जाएगा। देखिए दोस्तों ये सोल्व नहीं हो रहे ना आगे, तो अब हम क्या करेंगे, यहाँ से देखिए जो हमें गिवन था, जो एक्सटर्नल रेडियस गिवन थी होलो सिलेंड्रिकल पाइप की और इंटरनल रेडियस, वो दोनों की दोनों किसमें थी, वो सेंटीमीटर के अंदर थी। लेकिन ये देखिए जो लेंथ, ब्रेड्थ और हाइट है रेक्टेंगुलर ब्लॉक की, वो सारी की सारी किसमें है, मीटर में। तो दोनों को हमें क्या करना पड़ेगा, इनको भी हमें मीटर के अंदर कन्वर्ट करना पड़ेगा। तो यहाँ से देखिए जो ये आई थी यहाँ से 35 का स्क्वायर, 35 क्या था, वो सेंटीमीटर के अंदर था, 30 भी किसमें था, सेंटीमीटर के अंदर था, और इनका स्क्वायर। तो देखिए यहाँ से जो इनका डिफरेंस आ गया वो 325 आ गया ना, तो इसको हम मीटर में कन्वर्ट कर लेते हैं। जब मीटर में कन्वर्ट करेंगे तो डिवाइड करते हैं किससे, 100 से। लेकिन यहाँ से देखिए क्या है, ये इसका स्क्वायर था तो इसका भी स्क्वायर होगा 100 का, तो डबल जीरो और लगेंगे, ये लगेंगे, तो ये बन गया यहाँ से 10,000 के इक्वल। अब इसको हम सोल्व कर सकते हैं। देखिए जीरो से जीरो कैंसिल, ये जीरो से ये जीरो कैंसिल हो गए। अब यहाँ से बच गया 100, तो अब इसको करते हैं हम 25 पर, तो 25 फोर जा 100 हो गया। इसको करेंगे तो कितना आएगा, ये आएगा 25 वन जा 25, कितना बचा, ये बच गया 7, तो 25 थ्री जा सेवन, सेवेंटी फाइव, ये हो गया। अब यहाँ से 13 वन जा 13 और 13 टू जा 26, ये हो गया कैंसिल। अब यहाँ से इसको हम सोल्व कर पाएँगे। तो देखिए 7 ये हो गया 4 टू जा 8 और 8 टू जा 16, 16 सेवन जा 112 के इक्वल ये आ गया। तो एच की जो वैल्यू आ गई वो आ गई 112 मीटर के इक्वल, ये आ गई। और एच क्या है, वो है लेंथ ऑफ द किसकी, length of wire, length of pipe, sorry wire नहीं पाइप, लेंथ ऑफ पाइप। तो length, length of the pipe, of the pipe is equal to आ गई एच के इक्वल, और एच आ गया 112 मीटर के इक्वल। ये आ गया हमारा आंसर, ये आ गया। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर 24 पर। क्वेश्चन नंबर 24 देखिए दोस्तों, the largest sphere is curved out of a cube. कह रहा है कि जो लार्जेस्ट स्फीयर है जो निकलता है किसके अंदर से, काट लिया जाता है किसके अंदर से, क्यूब के अंदर से, ऑफ साइड, जिसकी साइड जो दे रखी है वो 10.5 सेंटीमीटर के इक्वल दे रखी है। तो अब कह रहा है find the volume of the sphere, तो स्फीयर की वॉल्यूम फाइंड आउट कीजिए, जो स्फीयर उसके अंदर से निकलेगा उसकी वॉल्यूम हमें फाइंड आउट करनी है। तो देखिए ये इस तरह से क्यूब दे रखा है। तो क्यूब कैसे बनता है? स्क्वायर्स की हेल्प से बनता है क्यूब। तो ये स्क्वायर बना लिया हमने, ये भी एक और स्क्वायर बना लेंगे यहाँ पे, और इनको हम ज्वाइन कर देंगे तो बन जाएगा ये क्यूब। ये बन गया क्यूब। तो देखिए ये जब क्यूब बन गया तो यहाँ से कह रहा है कि इसके अंदर इसकी एक साइड जो है वो दे रखी है, इसकी सभी साइडें क्या होती हैं, इक्वल होती है ना। तो एक साइड हमें गिवन है कितनी, 10.5 सेंटीमीटर के इक्वल। तो अब देखिए इसके अंदर से हमें क्या करना है, स्फीयर निकालना है काट करके। तो किसके, उसकी जो डायमीटर है वो कितना हो सकता है स्फीयर का, तो इसके इक्वल तो हो सकता है। देखिए यहाँ से यहाँ से ऐसे कट करते हुए बन सकता है वो, तो इतना ही डायमीटर हो सकता है उसका, ये इसकी एक साइड के इक्वल। तो इसका डायमीटर ये बन सकता है स्फीयर का। तो यहाँ से देखिए तो स्फीयर का डायमीटर हम लिख देंगे, वो लिख देंगे 10.5 सेंटीमीटर के इक्वल। तो यहाँ से देखिए हमें क्या गिवन है, हम यहाँ से निकाल लेंगे इसका स्फीयर की, स्फीयर का डायमीटर। तो diameter of sphere, diameter, diameter of sphere, diameter of sphere that can, that can curved out, curved, curved out of a cone, of a cube, of, sorry, of a cube is equal to 10.5 centimetre. ये हो गया। तो अब इसकी रेडियस क्या बनेगी, radius, radius is equal to बन जाएगी 10.5 डिवाइड बाई 2 सेंटीमीटर के इक्वल। तो देखिए यहाँ से इसको हम पॉइंट को रिमूव करेंगे तो 20 बन गया, तो इसको हम करेंगे देखिए 5 पर, तो 5 4 जा 20 और ये करेंगे तो 5 2 जा 10, 5 1 जा 5, तो 21 अपॉन में 4 सेंटीमीटर के इक्वल ये हो गया। अब यहाँ से देखिए हम वॉल्यूम फाइंड आउट कर सकते हैं। तो वॉल्यूम ऑफ स्फीयर क्या फॉर्मूला होता है, वो होता है four by three pi R cube के इक्वल। तो यहाँ से देखिए फोर अपॉन थ्री रखेंगे, पाई की जगह ट्वेंटी टू अपॉन सेवन रखेंगे और आर क्यूब, आर कितना है ट्वेंटी वन अपॉन में फोर इंटू में ट्वेंटी वन अपॉन में फोर इंटू में ट्वेंटी वन अपॉन में फोर, ये रख देंगे। तो देखिए फोर से फोर कैंसिल, सेवन से करेंगे सेवन थ्री जा ट्वेंटी वन, थ्री से थ्री कैंसिल। अब देखिए फोर पे करेंगे, सॉरी टू पर कर सकते हैं हम, टू टू जा फोर हो गया और ये कितने पे टू वन जा टू, टू वन जा टू, ये आ गया। अब ये कैंसिल आउट नहीं होंगे। तो देखिए 21 का जो स्क्वायर होता है वो होता है 441 के इक्वल। इसको हम मल्टीप्लाई कर लेंगे किससे, 11 से, तो कितना आएगा, और डिवाइड बाई कितना है, फोर टू जा एट है। तो इसको हम सोल्व करें तो ये आएगा 441 को जब 11 से मल्टीप्लाई करेंगे तो 1 आएगा, फिर 5 आएगा और 4 और 4 8 आएगा, फिर 4 आएगा, ये आएगा। और अपॉन में कितना? 8 आएगा। अब इसको यदि सोल्व करें तो कितना आएगा? फोर सॉरी एट सिक्स फोर्टी एट सिक्स पर। फिर देखिए यहाँ से आएगा कितना बचा? फाइव वन, तो ये कितने पे जाएगा? जीरो, और ये आएगा फाइव कितने पे? फाइव सिक्स जा forty eight, sorry eight, eight six जा फोर्टी एट, सिक्स पर फिर जाएगा फोर्टी एट। अब कितने बचे? थ्री, थ्री जीरो। अब कितने पे जाएगा? एट थ्री जा ट्वेंटी फोर, ये थ्री पर जाएगा। जब ट्वेंटी फोर आ गया तो कितने बच गए? अब बच गए यहां से सेवन, ये बच गया सिक्स, और सिक्स बचा तो सिक्स जीरो, और सेवन एट जा फिफ्टी सिक्स, तो अप्रोक्सीमेटली बनेगा six zero six point three eight के इक्वल, और वो भी किसमें? सेंटीमीटर क्यूब के अंदर। ये हमारा आंसर आएगा। तो ये हो गई वॉल्यूम ऑफ स्फेयर, ये आएगा। तो अब क्वेश्चन नंबर चलते हैं ट्वेंटी फाइव पर। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव देखिए दोस्तों, द लार्जेस्ट स्फीयर, कह रहा है कि जो बड़े से बड़ा स्फीयर है is to be curved out, निकल सकता है, उसके अंदर से काटा जा सकता है, of a right circular cylinder, कह रहा है कि राइट सर्कुलर सिलेंडर के अंदर से ऑफ रेडियस, जिसकी रेडियस है सेवन सेंटीमीटर एंड हाइट है फोर्टीन सेंटीमीटर के इक्वल। तो कह रहा है find the volume of the cylinder, sorry sphere, sphere की वॉल्यूम हमें फाइंड आउट करनी है। तो देखिए ये दे रखा है, एक सिलेंडर हमें दे रखा है, तो ये हो गया, तो ये ऐसे गोल होता है ना सिलेंडर, तो इस तरह से ये दे रखा है। तो इसके अंदर से हम कैसे निकाल सकते हैं? तो देखिए इसके अंदर से जो हम निकाल सकते हैं स्फीयर, वो किसके इक्वल आएगा? ये आएगा इसके डायमीटर के इक्वल, ये इसके डायमीटर के इक्वल हो सकता है वो। तो देखिए ये ऐसे करके तो हम उसको इसके अंदर से निकालेंगे, ये गोल होता है ना स्फीयर, बॉल की शेप का होता है स्फीयर, तो, तो स्फीयर ऐसे निकलेगा इसके अंदर से, तो वो किस, किसके इक्वल हो सकता है? वो उसके डायमीटर के इक्वल हो सकता है। तो उसका डायमीटर कितना है, उसकी रेडियस हमें दे रखी है कितनी, सेवन सेंटीमीटर के इक्वल, तो सेवन टू जा फोर्टीन, फोर्टीन उसका डायमीटर बन जाएगा, फोर्टीन उसकी हाइट है। तो यहां से देखिए, यहां से लेकर के यहां तक का डिस्टेंस भी कितना है फोर्टीन, और यहां से लेकर के यहां तक का डिस्टेंस भी कितना है फोर्टीन। तो फोर्टीन सेंटीमीटर के इक्वल जो है डायमीटर बनेगा किसका, स्फीयर का, और वही निकल सकता है इसके अंदर से। तो अब देखिए यहां से हम क्या करेंगे, diameter of sphere, diameter, largest diameter, largest diameter, diameter of the sphere, of the sphere that can, that can curved out, curved out of a right circular cylinder is कितना है, वो है 14 सेंटीमीटर के इक्वल। तो इसकी रेडियस क्या बन जाएगी, radius of sphere, of sphere is equal to बन जाएगी कितनी, 14 को डिवाइड करेंगे 2 से 7 सेंटीमीटर के इक्वल। तो अब निकाल लेंगे volume of sphere, volume of sphere कितनी बनेगी, वॉल्यूम ऑफ स्फीयर बनेगी, क्या फॉर्मूला होता है, four upon three pi R cube, ये होता है ना। तो अब यहाँ से देखिए फोर अपॉन थ्री को फोर अपॉन थ्री, पाई को ट्वेंटी टू अपॉन सेवन और आर क्यूब, रेडियस कितनी, seven into seven into seven, तो सेवन से सेवन कैंसिल हो गया, अब ये थ्री बच गया नीचे। तो देखिए कितना आएगा, अब देखिए सेवन सेवन जा फोर्टी नाइन, अब फोर्टी नाइन को हम मल्टीप्लाई करेंगे फोर और इसका टू, फोर टू जा एट से, जब फोर्टी नाइन को एट से मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना आएगा, थ्री हंड्रेड एंड नाइनटी टू के इक्वल। और अब यहाँ से कितना बचा, इलेवन बच गया ना, टू तो इसका ले लिया हमने, इलेवन बचा, तो मल्टीप्लाई बाई इलेवन और डिवाइड बाई कितना है, थ्री, ये है। तो अब इसको देखिए हम कर देंगे, जब इसको इलेवन से मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना आएगा, टू इधर आएगा, नाइन और टू इलेवन, वन, वन कैरी चला जाएगा, टेन और थ्री थर्टीन, थ्री वन कैरी चला जाएगा, फोर, ये आ गया। और डिवाइड बाई कितना है, थ्री है। अब इसको सोल्व करते हैं, देखिए थ्री वन जा थ्री आ गया, फिर वन थर्टीन बन गया, तो थ्री फोर जा ट्वेल्व बन जाएगा, फिर वन बचा वो इलेवन बन गया, अब थ्री थ्री जा नाइन, टेन इलेवन टू बचा ट्वेंटी टू बन गया, और थ्री सेवन जा ट्वेंटी वन, अब बचा वन वन जीरो तो पॉइंट लगेगा, और थ्री थ्री जा नाइन, फिर वन बचेगा, थ्री थ्री जा नाइन, ये आएगा one four three seven point three three के इक्वल। और ये किसमें आएगा, सेंटीमीटर क्यूब के अंदर। ये हमारा आंसर होगा। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स पर। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स देखिए दोस्तों, ए स्फेरिकल बाउल, एक स्फेरिकल बाउल है of internal diameter, internal radius, जिसकी इंटरनल रेडियस दे रखी कितनी, फिफ्टीन सेंटीमीटर के इक्वल। अब कह रहा है कंटेन्स ए लिक्विड, इसके अंदर लिक्विड भरा हुआ है। The liquid is to be filled into cylindrical shaped bottle, कह रहा है कि इस लिक्विड को हमने भर दिया सिलेंड्रिकल शेप की बोतल्स के अंदर, ऑफ डायमीटर, जिसका डायमीटर जो है फाइव सेंटीमीटर और हाइट जो है वो सिक्स सेंटीमीटर के इक्वल है। अब कह रहा है how many bottles are necessary, कह रहा है ऐसी कितनी बोतल चाहिए to empty the bowl, bowl को खाली करने के लिए।
तो देखिए यहाँ से जो इंटरनल रेडियस दे रखी है, वही तो बनेगी उसकी वॉल्यूम के लिए। तो देखिए यहाँ से हमें क्या गिवन है, सबसे पहले हमें गिवन है, इसको हम इंटरनल रेडियस ना लेकर के रेडियस ले लेते हैं ऑफ द इसकी हेमिस्फीयर, हेमिस्फेरिकल बाउल की। तो यहाँ से हो जाएगी radius, radius of hemispherical bowl, hemispherical bowl कितनी दे रखी है, वो दे रखी है यहाँ से 15 सेंटीमीटर के इक्वल, ये दे रखी है। उसके बाद देखिए क्या गिवन हमें, हमें गिवन है बोतल का डायमीटर। तो देखिए ये हेमिस्फेरिकल बाउल हो गया, ये कुछ हेमिस्फेरिकल बाउल हो गया, ये हो गया हेमिस्फेरिकल बाउल, ये इस तरह से होता है। ये होता है हाफ किसका, हेमिस्फीयर का हाफ जो होता है उसको बोलते हैं हेमिस्फीयर, सॉरी हेमिस्फीयर का नाम है, स्फीयर का जो हाफ होता है उसको बोलते हैं हेमिस्फीयर। तो इसका हमें क्या दे रखा है, रेडियस दे रखी है यहाँ से लेकर के यहाँ तक की, ये कितनी दे रखी है, ये दे रखी है 15 सेंटीमीटर के इक्वल। तो इसके अंदर जितना भी पानी है उसको वो भरा हुआ है फुल, इसके अंदर भरा हुआ है, तो इसकी वॉल्यूम बन गया ना, वो हेमिस्फीयर की वॉल्यूम बन गया वो। तो अब यहाँ से देखिए जो जितना भी पानी था वो सारा का सारा बोतल्स के अंदर खाली करा जा रहा है। तो बोतल जो है वो सिलेंड्रिकल शेप की है, और सिलेंड्रिकल शेप की है तो उसका जो डायमीटर दे रखा है, सिलेंडर, सिलेंड्रिकल बोतल जो है उसका जो डायमीटर दे रखा है वो दे रखा हमें 5 सेंटीमीटर के इक्वल, और जो इसका हाइट दे रखी इसकी वो दे रखा है 6 सेंटीमीटर के इक्वल, ये दे रखी है। तो अब यहाँ से कह रहा है कितनी बोतल्स ऐसी लगेंगी इसको पूरे के पूरे बाउल के अंदर जितना भी लिक्विड है उसको खाली करने के लिए कितनी बोतल्स लगेंगी वो हमें फाइंड आउट करना है। तो देखिए हेमिस्फेरिकल, हेमिस्फेरिकल बाउल की रेडियस हमें गिवन है 15 सेंटीमीटर, तो यहाँ से इसकी वॉल्यूम हम निकाल सकते हैं। जो वॉल्यूम इसकी होगी वही तो टोटल, उतना ही तो पानी, उतनी तो वॉल्यूम डलेगी इन बोटल्स के अंदर। तो टोटल वॉल्यूम जो बनेगी इन बोटल्स के अंदर पानी इतना भरा जाएगा उसके इक्वेट कर देंगे हम इसको। तो यहाँ से देखिए इसकी वॉल्यूम क्या बनेगी, वॉल्यूम ऑफ हेमिस्फेरिकल बाउल वो कितनी बनेगी, वो बनेगी फोर, क्या बनेगा इसका फॉर्मूला, वॉल्यूम ऑफ हेमिस्फीयर क्या होता है, two upon three pi R cube के इक्वल, आर क्यूब के इक्वल। तो यहाँ से वैल्यू पुट करेंगे टू बाई थ्री का टू बाई थ्री और पाई की जगह ट्वेंटी टू अपॉन सेवन और आर क्यूब, आर कितना है फिफ्टीन, तो fifteen into fifteen into fifteen ये आ गया। तो यहाँ से देखिए थ्री से कैंसिल होगा, थ्री फाइव जा फिफ्टीन, ये हो गया। तो अब इसको हम सोल्व करें तो कितना आएगा ये, ये आएगा, ये बन गया टेन और ये fifteen fifteen to twenty five और इंटू में ट्वेंटी टू और इंटू में टेन और अपॉन में कितना है सेवन, ये आ गया। और ये आ गया सेंटीमीटर क्यूब के अंदर। अब देखिए हम क्या करेंगे, हम एक बोतल की वॉल्यूम हम निकाल लेंगे। तो diameter of, diameter Diameter of bottle of cylindrical bottle, cylindrical bottle कितना दे रखा है, वो दे रखा है 5 सेंटीमीटर के इक्वल। तो इसकी रेडियस निकाल पाएँगे, रेडियस कितनी बन जाएगी, radius of cylindrical bottle is equal to five upon two centimetre के इक्वल हो गई, ये हो गई। और हाइट हमें दे रखी है कितनी, 6 centimetre. Height, height of cylindrical bottle is equal to हो गई 6 सेंटीमीटर के इक्वल। तो अब निकाल लेंगे इसकी volume, volume, volume of cylindrical bottle is equal to क्या formula, pi R square H, ये होता है ना। तो पाई की जगह पाई रखते हैं या फिर ट्वेंटी टू अपॉन सेवन रख लेते हैं, ट्वेंटी टू अपॉन सेवन। अब उसको सोल्व कर लिया तो इसको भी कर लेते हैं, twenty two upon seven into में आर स्क्वायर, आर कितना है फाइव अपॉन टू, तो फाइव अपॉन टू इंटू में फाइव अपॉन टू ये आ गया। और इंटू में एच, हाइट कितनी है 6 के इक्वल, तो 6 रखेंगे, ये रख दिया। तो अब यहाँ से देखिए ये तो आई कितनी, एक बोतल की वॉल्यूम हमने निकाल ली। टोटल वॉल्यूम, टोटल बोतल्स तो हमें पता नहीं कितनी, कितनी भरी जाएँगी, तो यहाँ से हम लेट कर लेते हैं उनको, let, let the number of bottle, the number of bottle, bottle is equal to किसके इक्वल, एक्स के इक्वल उसको हम लेट कर लेते हैं। तो यहाँ से देखिए क्या बन जाएगा, total volume of bottles, total, total volume of bottles is equal to बन जाएगा x into twenty two upon seven into में five upon two into five upon two और इंटू में सिक्स, ये बनेगा। तो अब यहाँ से देखिए हम कर देंगे वॉल्यूम, वॉल्यूम ऑफ किसका, hemispherical bowl, hemispherical bowl is equal to आ जाएगा volume of, total volume of, total volume of bottles, bottles की टोटल वॉल्यूम के इक्वल ये आएगा। तो कितना है, ये कितना आया, ये आया 225 इंटू में 22 इंटू में 10 अपॉन में 7 इज इक्वल टू, इसकी वॉल्यूम कितनी थी, एक्स इंटू में 22 अपॉन सेवन इंटू में फाइव अपॉन टू इंटू में फाइव अपॉन टू और इंटू में 6, ये है। तो यहाँ से x की वैल्यू निकाल लेंगे, x is equal to कितना हो जाएगा, x is equal to 225 इंटू में 22 इंटू में 10 और मल्टीप्लाई में कितना जाएगा? 7 और 2 और 2 ये आएगा। और डिवाइड में कितना आएगा? डिवाइड में तो 7 है और यहाँ से आ जाएगा 22 और कितना आएगा? 5 और इंटू में 5 और इंटू में 6 ये आएगा। अब इसको सोल्व कर लेते हैं। 7 से 7 कैंसिल, 22 से 22 कैंसिल। अब देखिए ये आएगा 5 5 जा 25, 25 9 जा 225 के इक्वल। अब देखिए 3 2 जा 6, 3 3 जा 9। अब ये जाएगा 2 से 2 कैंसिल। अब कितना बचा? अब यहां से देखिए 3 ये बचा, 2 ये बचा और 10 ये बचा। 3 2 जा 6 और 6 10 जा 60। तो नंबर ऑफ बोटल्स जो आ गई वो आ गई 60 के equal. Number of bottles is equal to number of bottles is equal to आ गई एक्स और इज इक्वल टू आ गया 60 के इक्वल। ये हमारा आंसर हो गया। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में इतना ही। यदि ये वीडियो आपको अच्छी लगी तो प्लीज इसको लाइक करें, शेयर करें और जो नए व्यूवर्स हैं पहली बार हमारे चैनल को देख रहे हैं प्लीज सब्सक्राइब करें मेरे चैनल को। मिलते हैं अगली वीडियो के अंदर, तब तक के लिए thank you and take care दोस्तों।